वाव देखे कितनी अच्छी ये बिल्कुल पहाडों के बीचों बीच पतली सी ये गंगा जी की धारा जो मैं दिखे बहुत सुन्दर लग रही है और जिसरे से जिग्जग करके जो रास्ता बनाया हुआ है अपने आप की पानी जब जाता एक जगा पर अपने आप जगा बना लेता है बहुत सुन्दर लग रहे हैं हलो फ्रेंड्स एंड विल्कम बैक टो टी एक्सपर्ट एक माई होब कि आपको हमारी वीडियो जो अभी आजकर हम दे रहे हैं ऑफ बीट प्लेस की पसंद आ रही होंगी और इसलिए हम और जादा अब एक्साइटेड है आपको आप बीट प्लेस दिखाने के लिए तो दे लगभग 30-35 किलो मिटर आगे है और बहुत ही सुंदर जगह है और जो जगह में आपको दिखा रही हूं यह अकॉमेडेशन हैं यहां पर इतने ब्यूटिफुल अकॉमेडेशन हमने यह रास्ते में जब हम आ रहे थे तो हमने नीचे से देखा कि रिवर के इतने पास भी क बने हुए हैं तो बड़ी किरियोसिटी हुई और लगा कि एक बार देखें कि यह किसने बनाए हुए हैं आके पदजला कि यह सरकारी हैं जी एम विएन गड़वाल बंडल विकास निगम सरकार ने देखो इतनी अच्छी जगह चूज की वी हैं क्योंकि रिशीकेश में भी अच्छे मिल जाएं तो हमारे जो खोज है वो कंप्लीट हो जाएगी और क्या टैरिफ हैं वह हम आपको बताते हैं क्या सर्विसेज है आईए देखते हैं और देखे यहां कॉटेज के बाहर से नजारा बहुत अच्छा है इवन सभी कॉटेज इसी तरह से बने हुए हैं बिलकुल गंगा जी का व्यू आपको दिखता है मांटेज लिखते हैं और बहुत सुंदर गार्डन भी बने हुए हैं आपर तो देखे यह इनका टू बेड जिसको बोलेंगे हम दो लोगों के लिए रूम बहुत स्पेशियस हैं इवन देखे सिटिंग इनोने अलग दी हुए है और बेडिंग अलग है तो सभी रूम एक तरह से यह एक्जाकेटिव रूम जिसको हम बोलते हैं उस तरह के रूम इनोने दिये हुए हैं एसी रूम है बनाया जिस तरीके से हुआ है पूरा वुड़न से बना हुआ है बहुत सुन्दर लग रहा है और देखिए एक्स्ट्रा ब्लैंकेट्स और विल्ट भी रखी मिया है इनोने और देखिए वाश्रूम भी काफी स्पेशियस है इवन शार के साथ इनोने दिया हुआ है नीट पर बैट कर विंडो से आपको देखे पूरा अच्छा व्यू मिलता है बहुत सुन्दर यहां पर मिरर दिया हुआ है और लिविंग एरिया में इन्होंने सिटिंग के साथ साथ यह जो लगेज के लिए बहुत सुन्दर रैक है टीवी है मिनी फ्रिज भी दिया हुआ है तो अगर हम बात करें तो काफी है और साथ ही क्योंकि स्पेस जादा है जनरली आप होटेल में इस तरह के एक्जेकेटिव रूम्स लेते हैं और विद आपको यह जो ओपन स्पेस आगे मिल रहा है इतने अच्छे व्यू के साथ तो आइधिंग चार्ज भी रिजनेबल है उसक बिल्कुल हाइवे पर ही आपको यह दिख जाएगा डैनियल्स डिप रेश्टरेंट एंड टूरिस्ट एंड राफ्टर्स कैम तो बिल्कुल में रोड पर है इसलिए ढूंडने में आपको दिक्कत ही होगी और बुकिंग आप ऑनलाइन करा कराएं तो आपके लिए ज्यादर बेटर रहेगा देखें यहां पर यह कोडियाला जो जगह है एक यह भी पॉइंट है राफ्टिंग का और यह लोग भी राफ्टिंग कराते हैं आप अगर जब यहां आएंगे तो आप राफ्टिंग इनसे बुक करा सकते हैं लेकिन यहां बहाव हमेशा तेज होता है और इसको वैसे तो यहां पर एरफोर्स वाले यहीं से शुरू करते हैं अपनी राफ्टिंग उनको वली राफ्टिंग में मज़ा नहीं आता है और वैसे तो देखिए सेफटी अगर हम लेकर चले तो सब चीजे सेफ होती है और इवन जो एडवेंचर एक्टिविटीज होती है खेल विभाग से जो आते हैं लोग वो भी इस पॉइंट को यूज करते हैं अपने जो वाटर एक्टिविटीज होती है उसके लिए तो देखिए अगर आप बहुत ही ज्यादा शौकीन है हाई एडवेंचर के लिए तो यह बहुत अच्छी जगह है राफ्टिंग यहीं से करने का मज़ा है लेकिन सेफटी के साथ और देखिए अब मैं आपको दिखाने वाली हूँ फोर बेड़ेड रूम और यहां से भी व्यू तो अल्टिमेट है ही जैसा कि सभी रूम से है यहां पर आपको दो बेडरूम्स मिलते हैं और एक लिविंग एरिया मिलता है तो काफी स्पेशियस है और एमेनिटी यहां पर सारी मुझे दिख रही है थोड़ा सा लाइट की कमी है क्योंकि आज लाइट यहां पर है नहीं इसलिए शायद आपको विजिबिल्टी बहुत अच्छी ना दिखे दोनों रूम्स में आपको एर कंडिशन मिलेगा इस तरह के कॉबर्ड कबर्ड मिलेंगे मैंनी फ्रिज सभी रूम्स में है कभी-कभी ऐसे भी शूट करना पड़ता है पाली हों पाली होगगा उत्षप सीरा इफ थר को रूमना काती है पाली होगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगष आप è a कमन स्थआठकिशपरों कर दो आँछूम्स weeks कि आज बहुत तेस भूक लगी है क्योंकि आज प्रेक्फिस्स में भी बस हमने हलका ही खाया था और इसले बहुत तेस भूक लगी भी थी यहां पर फूड भी अच्छा है इंफरक्ट हमने और किया और जल्दी से हमें खाना सब हो गया क्योंकि हम लोग एक ड्रोन शूट भी निरे पाए पूरा इतने में हमें भाया ने बोला खाना रेडियो है तो सर्विस अच्छी है अब फूड कैसा है वो तो खा की पता चलेगा कि डाल बहुत अच्छी है जो कॉचा में तो में काफि सरे ओप्शन्या है और अच्छी बात यह है की रिसनेबल है काफि लेकिन उसे अच्छी बात भी उससे सबसे ऐच्छी बाति है कि इसका जो नाम है यह इसका नाम क्यों नखा गया आपको पताती हो कि अभी हमें भाईया ने बताया कि यहां पर एक Mr. Daniel थे वो पीछे से आ रहे थे राफ्ट में आ रहे थे किसमें आ रहे थे राफ्ट में और वो उन्होंने यहां पर डिप किया और वो बस डिप हो गया उसके बाद बार नहीं ने तो इसलिए उनके नाम पर यह दैनियल्स डिप यहां पर एक रॉट को कहा जाता है ले रकिन डिक नहीं रहा है यहां पर उन्हीं के नाम पर रो स्चाहरा चार्व कर लुड qr देखे आगे योगा हॉल भी बन रहा है लेकिन अभी इंकम्प्लीट है ड्यू टू लॉक्डाउन काम चली रहा है यहां पर इंवेंटरी ज्यादा नहीं है सेवन रूम इनके पास टू बेड़िड है और थ्री रूम इनके पताया फोर बेड़िड है तो अगर आपको अगर नंबर भी देंगे रेजर्वेशन नंबर और उनकी वेबसाइट का हम आपको लिंक भी देंगे तो आप वहां से डिरेक्ट बुक करके आएं तो आपके लिए बेटर रहेगा और देखिए रिशी केसे क्योंकि बहुत ज्यादा दूर नहीं है यह एरिया तो आपके लिए कि अगर आप भीड भाड से थोड़ा सा दूर आकर रहना चाते हैं और इतने अच्छे गंगा जी के व्यू के साथ रहना चाते हैं तो इस बजट में आपको ये लिए यह बहुत अच्छा ऑप्शन हमने आज आज आपको दिया है तो मुझे लगता है आपको ये ऑप्शन ही पसंद आएगा और इसी तरह से आप वीडियो को लाइक शेयर करते रहेंगे कॉमेंट करना बिल्कुल न भूले हमें एनर्जी चाहिए होती है और आपके कॉमेंट्स हमें एनर्जी देते हैं इसी तरह से ट्रावल करते रहिए ओटी एक्सपर्ट सपना के साथ जैमा गं आपके अपर गिरा पड़ा है और यह ऐसी चीज़े देखकर बड़ा डरसा लग जाता है कही बाद